दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों सरकार का एक बहुत बड़ा फैसला आया है, तो टाटा पावर के जो शेयर होल्डर है उनके लिए लॉटरी लगती देखने को मिली है। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने वाली है दोस्तों पावर सेक्टर के ऊपर। कौन? गवर्नमेंट। आज बजट में ये अपडेट आया है। अब वो कितना बजट, कितना अपडेट आ रहा है, ठीक है, कौन-कौन सा ऐसा न्यूज़ है जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है, जिससे इम्पैक्ट कैसा रहेगा स्टॉक में, ये सभी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलने वाला हूं, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए धमाकेदार इसी प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं। तो चलिए जो न्यूज़ है सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मनी कंट्रोल के साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूं। अभी अपडेट आप देख सकते हो, जब बजट चल रहा था जब कोई अपडेट है, बजट 2022, ठीक है, Adani power Tata power rally, मतलब दोनों पावर सेक्टर की कंपनियां हैं, ठीक है, दोनों में दो तीन से चार परसेंट की रैली देखने को मिली। क्यों? Allocation of hydro and solar project in financial year 2023, मतलब 2023, मतलब फाइनेंशियल ईयर 2023 तक हाइड्रो एंड सोलर प्रोजेक्ट में दोस्तों करीबन यहाँ पर बजट में जो ये अनाउंसमेंट हुआ है उसके अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा खासा गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करने वाली है, जो हम नीचे डिटेल में देखते हैं। तो आप देख सकते हो power stock gain after finance minister Nirmala Sitharaman announce, मतलब जैसे ही फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंसमेंट किया, ठीक है, कि हम 1400 करोड़ रुपए का यहाँ पर क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे हाइड्रो, हाइड्रो में, ठीक है, और सोलर प्रोजेक्ट में। तो जिसके कारण क्या हुआ दोस्तों, स्टॉक में एक अच्छी खासी हमें तेजी देखने को मिली है। ये आज के दिन अपडेट आया। अब उसके बाद ही अगर आप देखेंगे तो देखिए Tata power share gain three percent, A N H P C ये दोस्तों हाफ परसेंट ऊपर गया, जयप्रकाश पावर वेंचर, ठीक है, ये भी 1.1% ऊपर गया, और एनटीपीसी ये भी दोस्तों 1% ऊपर गया। जो जो कंपनी पावर सेक्टर या उससे रिलेटेड दोस्तों काम करती है वो सभी कंपनियों में काफ़ी अच्छा खासा हमें मोमेंटम देखने को मिला। तो देखा जाए तो ये न्यूज़ बहुत तगड़ी है। 1400 करोड़ रुपए दोस्तों बहुत बड़ी रकम होती है अगर ये पावर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो पावर सेक्टर की लीडिंग कंपनी, अब आपको पावर सेक्टर की लीडिंग कंपनी पता है कौन है, टाटा पावर है। तो हो सकता है कि उसको थोड़ा सा जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़्यादा मिल जाए, ठीक है, या उसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर दे, तो जिससे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा फायदा हो, उसको होते देखने को मिल सकता है। अब नीचे भी आप देख सकते हो जो 1400 करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट किए जाएंगे, जिसमें से 123 मेगावाट का हाइड्रोजन प्रोजेक्ट रहने वाला है और 27 मेगावाट का दोस्तों सोलर प्रोजेक्ट रहने वाला है। ये सीतारमन जी ने बोला है अपनी स्पीच में। उसके बाद आप देख सकते हो अदानी ग्रीन है, टाटा पावर है, ठीक है, अदानी पावर है, बी एच ई एल है, ठीक है, सीमेंस है और एन टी पी सी, ये सभी कंपनियां मतलब 1 से 4% भागी। क्यों? क्योंकि इसी कारण ये न्यूज़ इनके लिए काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो देखा जाए दोस्तों तो ये जो अलोकेशन हुआ है हाइड्रो जो हाइड्रो प्रोजेक्ट और सोलर प्रोजेक्ट के लिए, ये बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। तो एक न्यूज़ तो ये हो गया टाटा पावर से रिलेटेड।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, सेकंड जो न्यूज़ है वो द फ्री प्रेस की साइट के ऊपर हम देखेंगे, ठीक है, जो हमें देखने को मिलेगी इकतीस जनवरी की न्यूज़ है, ठीक है। तो क्या देखने को मिल रही है आप देखिए, SBI launch, SBI launch, SB, अब आप बोलोगे ये तो एसबीआई का न्यूज़ है, नहीं, आगे देखिए एसबीआई सूर्या शक्ति सेल, ठीक है, एक सेल यहाँ पर लॉन्च की गई है। किसके रिलेटेड दोस्तों देखिए, partner with the Tata power of the financial solar project, मतलब दोस्तों काम कराया किससे, टाटा पावर से, इन्वेस्टमेंट किया किसने, एसबीआई ने, ठीक है। तो मतलब दोनों कंपनी की क्या हुई, पार्टनरशिप हुई है। अब मान लीजिए कि ये हंड्रेड परसेंट की सेल है, ठीक है। अब अगर इसमें से थर्टी परसेंट टाटा पावर भी लेके जाएगा बिना कुछ इन्वेस्टमेंट के, खाली बनाने में ही खर्चा होगा, बाकी थर्टी परसेंट भी अगर लेके जाएगा, ठीक है, और सत्तर परसेंट अगर एसबीआई लेके जाएगा तो दोनों को क्या होगा, प्रॉफिट होगा। अब नीचे भी अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, ये चेयरमैन, इन्होंने दोनों हाथ मिलाया है, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो Dinesh Khara chairman SBI, doctor Praveen Sinha CEO MD Tata power, ठीक है, जो मैंने आप लोगों को अभी बताया। अब यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि जो एग्रीमेंट हुआ है सोलर प्रोजेक्ट, मतलब सोलर पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड, ठीक है, जो सूर्या शक्ति सेल है, ठीक है, ये कंप-, दोनों कंपनियां क्या करेगी दोस्तों, अपने हिसाब से दोनों कंपनियों का क्या रहेगा, आगे ये सेल्स देखने को मिलेगा। अब एसबीआई तो आपको पता है कि दोस्तों पीएसयू में कितना बड़ा बैंक है, और उसके साथ ही आप देख सकते हो कि पावर सेक्टर में भी जो टाटा पावर है कितना शानदार काम कर रहा है। अभी टाटा पावर के साथ नहीं काम, मतलब टाटा पावर की जो दोस्तों सब्सिडी कंपनी है टाटा पावर सोलर सिस्टम, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हो ब्रैकेट में भी लिखा हुआ टाटा पावर कंपनी, इससे ये एग्रीमेंट हुआ है, मतलब ये फुल्ली सब्सिडरी कंपनी है। और नीचे भी अगर आप देखेंगे तो दोस्तों जो हमें देखने को मिल रहा है द मतलब सूर्य शक्ति सेल, इसकी डिमांड मार्केट में अच्छी हो सकती है अगर इसकी सर्विस मार्केट में अच्छी देखने को हमें मिली तो। देखा जाए तो ये न्यूज़ भी एकदम अच्छी खासी हमें देखने को मिल रही है दोस्तों। तो दोस्तों देखा जाए तो दोनों न्यूज़ बहुत अच्छी देखने को मिली। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो आज टाटा पावर का परफॉर्मेंस डेढ़ परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ है, लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास। दो सौ छियालीस रुपये के आसपास का दोस्तों प्रीवियस क्लोज था, दो सौ उनचास रुपये पचास पैसे पे ओपन हुआ, दो सौ छप्पन रुपये चालीस पैसे तक ये स्टॉक घूम के आ गया है और इसका बावन बिक का हाई दो सौ सड़सठ रुपये पचासी पैसे है। तो बहुत जल्दी अपना बावन बिक का नया हाई लगा सकता है। लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हो नौ पौने दस परसेंट तक की तेजी आ चुकी है स्टॉक में। लास्ट एक महीने में इतनी ही तेजी थी आप देख सकते हो ग्यारह परसेंट की, लेकिन इसने काफ़ी बड़ा डीप लगा दिया था एकदम हायर लेवल पे आप देख सकते हो। देन उसके बाद फिर शानदार रिकवरी हमें होते देखने को मिल रही है। तो जरूर दोस्तों टाटा पावर को अपनी फोकस में रख के चलिए, ठीक है। और भी क्या क्या अपडेट आते हैं वो सब हम आप लोगों को प्रोवाइड करते रहेंगे। अब इसका जो टेक्निकल चार्ट है एक बार वो भी एनालिसिस कर लेते हैं हम।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाटा पावर का मैंने चार्ट पैटर्न आप लोगों के सामने ओपन किया है, ये डेली कैंडल लगाया है। अब देखिए टाटा पावर का दोस्तों सबसे बड़ा परेशानी शुरू से यही रहा है कि काफ़ी ज़्यादा ये कंसोलिडेट करता है, जून जुलाई अगस्त सितंबर, ठीक है, ये चार पाँच महीने स्टॉक ने 120 से 160 रुपये के लेवल के आसपास काफ़ी ज़्यादा क्या किया, कंसोलिडेट किया। स्टॉक तीस चालीस रुपये था, वहाँ से भाग के यहाँ गया, फिर यहाँ कंसोलिडेट किया, फिर यहाँ से ब्रेकआउट आने के बाद आप देख सकते हो फिर यहाँ से कितने दिनों तक एक ही लेवल पर क्या करते रहा, कंसोलिडेट करते रहा। ये लेवल दो सौ का और लगभग ये देखिए दो सौ साठ रुपये के लेवल के बीच में पूरा मिड अक्टूबर, नवंबर पूरा, दिसंबर पूरा और जनवरी भी पूरा निकल गया। लेकिन अब ये एक नए ब्रेकआउट की तरफ बढ़ रहा है क्योंकि ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये इसने ब्रेक कर चुका है, ठीक है। नीचे का भी इंपॉर्टेंट इसका सपोर्ट है दो सौ रुपये का, ठीक है, एक मिड सपोर्ट आप मान के चल सकते हो दो सौ पच्चीस का है, क्योंकि यहाँ पर दो बार आप देख सकते हो सपोर्ट बन चुका है। अगर आप देखेंगे तो एक इस पॉइंट पे और एक इस पॉइंट पे, तो जो दो सौ बीस रुपये के आसपास का एक इंपॉर्टेंट हम सपोर्ट बोल सकते हैं और सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो दो सौ का है। अब ठीक है, अब यहाँ पर देखिए दो, दो सौ चालीस रुपये का लेवल था, दो सौ पचास रुपये का लेवल था, वो अब ब्रेक हो चुका है। अब इसके लिए दोस्तों दो सौ साठ रुपये और दो सौ सत्तर रुपये का ये लेवल है, ठीक है, वो हाँ इंपॉर्टेंट है। अगर आराम से दो सौ साठ, दो सौ सत्तर का लेवल ये ब्रेक करेगा तो दोस्तों टाटा पावर में एक बार फिर से हमें अच्छी खासी मोमेंटम तेजी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो जो पॉइंट मैंने बताए हैं आप उसके भी आप पे क्या कर सकते हो, इन पे फोकस बना के रख सकते हो। अगर यहाँ पर कुछ, अम, आपको अपॉर्चुनिटी दिखती है तो आप उन अपॉर्चुनिटी को गेन कर सकते हो और साथ में और कुछ भी अपडेट आता है तो वो मैं आप लोगों को अपडेट प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो ईजिली तरीके से क्या है दोस्तों, आप हमारे चैनल के साथ भी बना रहोगे तो आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें सीखने को भी मिलेगी, समझने को भी जरूर मिलेगी। आप खुद भी आप देख सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये दो सौ बीस रुपये का, ठीक है, यहाँ पर बना हुआ है। जैसे कि ये सपोर्ट है, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया, ठीक है, उसके साथ यहाँ पर रिजेक्शन लिया, यहाँ पर सपोर्ट बनाया। अब ये लेवल पे ट्रेड कर रहा है, मतलब दो सौ पचास रुपये का लेवल इंपॉर्टेंट है। ये जैसे ही ब्रेक होगा आराम से दो सौ साठ, दो सौ सत्तर का लेवल ब्रेक करेगा और फिर हमें एक अच्छी खासी तेजी ये दिखाएगा, ठीक है। तो ये था टाटा पावर के ऊपर अपडेट, न्यूज़ भी अपडेट किया, टेक्निकल चार्ट भी एनालिसिस मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।